स्रुष्टि कर्ता, लोक कर्ता, सरुव कारण कर्तह कि कर्ता तुड़ा कर दो कर दो कर दो को कर दो कर दो दो कर दो को दो कि अ अ कहा? इस राज्च्छ सी नहीं, राज कुमार के हत्या की है नहीं, मैंने इसकी हत्या नहीं की चल्द, इसने महाराज के पास ले चलेंगे महाराज, इसने राज कुमार के आभुष्णों की चोरी की है राज कुमार की हत्या की है इसका शरीय धट से अलग किया जाए पास वार से जारें दोपस काकुमार का वारें वारी कुमार का वारें तो उल्द, आपने नहीं, आपने है मैंने जाज की वारें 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 झीज चक्त। व्रिदास विर्दास यह जमान आप हीरे जवरात और अभूशनों के लिए इस हत्यारिन ने राजकुमार की हत्या कर दी है राजा की आग्या है कि इस इस्तरी का सिर धर से अलग कर दिया जाए क्योंकि वो हत्यारिन है ले आ उसे कि इस्तरी और असंभाव और असंभाव के नेनायक तो राजा हैं और राजा की आग्या का पालन करना हमारा धर्म है मेरे दास होने के नाते तुम मेरी आज्या का पालन करो इस इस्तरी का बद करो लो इसे हाँ जो आग्या जो आग्या देवी तुम जैसे नारिष शिरोगली और पतिवरता पर ऐसा हरो ऐसा कठोर दंड यह तो अन्याय की पराक आश्ठा है यह सब कैसे होता रहती है यह कैसा अनर्थ हो गया देवी हम पर इस प्रकार प्रहार प्रहार क्यों हो रहे हैं हम पर यह वजरुपात क्यों परन्तु दाइविच्छा के सम्मोख हम कर भी क्या सकते हैं अपने यजवान की आज्या का पालन करके मुझे अपना करतब पे निभाना ही होगा यह दोश तो मेरा है स्वामी आप अपना धर्ब निभाईए और मेरा अंतिर नमस्कार स्वीकार कीजी तरमते तुम मेरी सर्वस्व हो और धांगिनी होकर तुमने मेरे जीवन को सजाया है समारा है चरितार्थ किया है तुम्हारे अटल प्रिष्च्वास चद्धा और सहयोग के बिना मेरा जीवन लक्षा पून हो जाथा अपने कर्टप्य को पूरा करना इस अरिश्चंद्र का परम धर्म है और अपने धर्म को ना निभा कर मैं तुम्हारे चीवन का लुशित नहीं करना चाहता इस चिला पर बैठकर भगवान से अपनी अधमतिम प्रार्थना कर लो है काशी विश्वनात् पुर्शोहत्व सत्यव्रति वचन बद्श्री हरिश्चंद्र की अर्धांगनी होने का भागी जन्म जन्म आंत्रों तक मुझे प्राथ हो यही मेरी अंतिम प्रार्थना है प्राथ था जन्म कि रोग जाओ हरिश्चंद्र अपनी धरम पत्नी का वद्ध अपने ही हाथों करने बतुल गए यह तो भोर पाप इससे तुम्हें प्राप्त होगा क्या स्ट्य का पालन मैंने हर इस्तिती में त्रड संकल्प से किया अपना वचन निभाने के लिए अपनी पत्नी और पुत्र को बेच दिया अपरहा दिन ठैराई गई पतनी का वद करने में भी मैं संकोच नहीं कर रहा हूँ अपनी सच्च रित्रता प्रमानेत करने के लिए मनश्य को इससे उत्तम अबसर और क्या प्राप्त होगा इससे बढ़कर त्रिप्ती और क्या होगी कि विधाता प्रदत्त जीवन को मैंने निर्मल और पवित्री ही रहने दिया इतना वैरागी ना बनो हरिश्चेत्र जीवन के प्रती ऐसी निर्दाईता अपनी कर्तव य पालन की ऐसी निष्ठा मुर्खता नहीं है तो और क्या है नेरा कहा मानो मेरी मातंगी कन्याओं से विवाह कर लो कह दो कि तुम्हें कोई रण नहीं चुका ना मैं तुम्हें तुम्हें राच राटाटूगा रिश्चिवर यही निर्डए मेरा अंतिम निर्डए है और इसमें कोई परिवर्तन नहीं हो सकता मैं अपने कर्तव्य से बिमोख होकर पाप नहीं करूँगा कि तुम्हें कर दो नहीं कि तुम्हें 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 दर्शों के अदर्शों स्वहिं ब्रह्मा भी कि तुम्हें रजकर उनीत हो गए तनिक वहां देखो किसने तुम्हारे पत्मी को खरूदा है ये स्वायम शिव और पारवती थे जो काल कौशिक और उनके पत्मी बनका तज्वे पर उत्रे थे वो देखो किसने तुम्हें तास बनाया है वो स्वायम यम्राज थे जो विर बाहू बने थे इंद्र लोग में संपन समस्थ देवताओं के सम्मेलन में सत्ति के वरत को लेकर जो तर्क वितर्क हुआ उसी का फल है कि तुम हरिश्चंद्र से सत्य हरिश्चंद्र होएं तुम्हारे कुल गुरु होने के नाते मुझे तुम पर गर्व है विश्वामित्र अब तो मान गए ना कि सत्य का वरत असंभव नहीं संभव है शब्द हमारे शब्द कोश में है ही नहीं रिशिवर स्वयम हमारा उदाहरन लीजी हम राजा से राज रिशी और राज रिशी से महर रिशी नहीं बने अब हम ब्रह्मरेशी भी बनका दिखलाएंगे तो फिर आपने उस दिन डाउं क्यूं लगाया ब्रह्मरेशी आप तो जानते हैं कि देवता सदा अपने आपको सर्वस्रेश्ट उत्तम और मानव के भागी का निर्णायक मानते आए है उनका विचार है कि मानव सुगमता से प्रलोभनों के पाश में जकड़ा जा सकता है उसके विश्वास चरित्र और निष्ठा को पानी की तरह पिगलाया जा सकता है परन्तु हरिश्चंद्र ने प्रमानित कर दिया है कि देवताओं की धारणा आधार हीन है और उनका दंब खोकला आप भी बतलाइए कि देवताओं में ढूनने पर भी कहीं हरिश्चंद्र जैसा सचरित्र और सत्य व्रती मिलेगा यह तो मैं पहले से ही कह रहा था आप तो केवल कह रहे थे प्रहम रिशी वसिष्ट हमने तो सिद्ध करके दिखलाया है आज अरिश्चंद्र की परिक्षा लेकर हमने स्रिष्ट के सम्मुक सत्थ आदर्श और चरित्र का एक ज्वलन दूदार अन्तस्तुत किया है हे अरिश्चंद्र तुम्हारा नाम चिरस्थाईर अपने आधे तक वबल के साथ आज हम तुम्हें तुम्हारा पूर्व वैभव धरम पत्नी और उत्र लाटा रहे रोहेट रहें है यसस्वीपवा, सवभाग्यवतिपवा, चिरनजीवीपवा गायत्री के आशीर्वाज से कौशिक वंश का विश्वरत्वरत विश्वामित्र बना ये तेजस्वी और यशस्वी योद्धा राजा से राजरिशी, राजरिशी से महरिशी और महरिशी से प्रमरिशी हुआ अपनी सिलक्ष सिध्धी के लिए जीवन भर वो संग्राम करता रहा, ब्रह्मा ने स्वयम प्रतक्ष होकर विश्वामित्र को ब्रहमरिशी घोशित किया, फरंति विश्वामित्र का अग्रे था कि वसिष्ट ही उन्हें ब्रहमरिशी घोशित करें, जिस वसिष्ट से ब्रहमर अपूर्व है उसने अपने तपोबल से गायतरी का साक्षात कार किया जिस राजा सत्यवरत को सर्शरीर स्वर्ग में आने से देवता रोक रहे थे उसके लिए एक नया स्वर्धी वचा भरत विश्वा मित्र ही का पोता था जिसके नाम पर ये देश भारत वश्व कहलाया दे हरीषचंद्र के जीवन के द्वारा विश्वा मित्र ने प्रमानित किया कि मानव होकर भी हरीषचंद्र अपनी सरेश्टता का दम भरने वाले देवताओं से उत्तम एवं सद्गुनी है बालक राम और लक्षमन को वन ले जाकर उन्हें धनुर्धारी और वीवशूर बना राम के चर्ण सपर्ष्ण से शापगरस्त अहिल्या को मुप्ती मिली राम का विवा सीता से संपन हुआ इन सभी कल्यान कारी कारियों का सूत्रधार विश्वा मित्र ही है राम सीता विवा के उप्रांत ब्रम रिशी विश्वा मित्र सब तरिश्यों में से एक हुआ विश् अद्वतिय और वंदनिय है